आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बता दूं दोस्तों कि एनकाउंटर सिक्योरिटी फोर्सेस का चालू है। क्या हुआ कि पिछले 12 दिनों में दो हमले किए यहां पे आतंकियों ने। तो जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस है ना, उन्होंने बोला आ जाओ बेटा, कश्मीर पिछले 5 सालों से डेवलपमेंट की राह पे है, जब से 370 हटा है, और अब इलेक्शन भी हो गए, कोर्ट ने कहा इलेक्शन भी हो गए, उमर अब्दुल्ला सीएम भी बन गए, उन्होंने एक प्रस्ताव भी ला दिया स्टेटहुड का। पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा मान गए, अब केंद्र भी मान गया। तो अगले साल में आपको दो खुशखबरी मिलेगी। पहली खुशखबरी कि जम्मू कश्मीर एक स्टेट हो जाएगा, जिसको होना चाहिए, बहुत अच्छी खबर है ये। मैं तब से ये बात बोल रहा हूं, इस चीज को एडवोकेट कर रहा हूं कि जम्मू एंड कश्मीर को you know full statehood का दर्जा मिले तुरंत, जो कि होता हुआ दिख रहा है। दूसरा पॉइंट, मैंने कल लेक्चर लिया था कि शाम 7 बजे, रात 8 बजे के करीब वंदे भारत चलेगी दिल्ली से और वो Srinagar पहुंचेगी अगले दिन 8 बजे, 7 बजे से 8 बजे तक, 13 घंटे में वंदे भारत पहुंचा देगी आपको Srinagar, जो कि एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट है, क्योंकि finally Udhampur Srinagar Baramulla railway line project पूरा हो चुका है, उसका 95% काम पूरा हो चुका है और अब जनवरी में इनॉग्रेशन है उसका। जो नई वंदे भारत स्लीपर है, ये एक बहुत बड़ा काम करने वाली है कश्मीर की डेवलपमेंट में। इसी बीच क्या होता है कि लगातार आतंकियों के हमले बढ़ जाते हैं। कश्मीर में अब हमले नहीं हो सकते क्योंकि सेना ने ग्रिड बना दी है, ठीक है, सेना ने यहां पे ग्रिड बनाई हुई है प्रॉपर, और उस ग्रिड सिस्टम में ऐसा है ना कि हर जगह सेना तैनात है, इंफॉर्मेशन तुरंत जाती है, तो कश्मीर में हमले नहीं होते। जम्मू जहां पे हमले नहीं होते थे वहां पे हमले हो रहे हैं, उसके काफी रीजंस भी थे। तो पिछले 6 महीने में हमने जम्मू में हमले देखे, जो बिल्कुल शांत इलाका था, कोई बात नहीं, आर्मी ने उसको भी हैंडल कर लिया। अभी पिछले एक महीनों में कश्मीर में थोड़े हमले हमको देखने को मिले हैं। बडगांव में पिछले 12 दिनों में 2 बड़े हमले हुए, हमने देखा है डॉक्टर के ऊपर हमला हुआ, फिर 2 दिन पहले जो है 2 लेबरर्स को मारा, आतंकवादियों ने लेबरर्स को मार दिया जो वहां पे काम करते हैं। तो उसके बाद फिर सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्या किया, एनकाउंटर किया। किसका? लश्कर तैयबा के टॉप कमांडर का, उस्मान, है ना। तो ये टॉप कमांडर उस्मान, जो कि टीआरएफ को भी, जो द रेजिस्टेंस फोर्स है लश्कर तैयबा का एक विंग, उसको भी देखता था, कमर तोड़ के रख दी, मार दिया जान से।
दो आतंकियों को मारा पहली बार दो साल में, मतलब दूसरी बार ये एनकाउंटर किया। पिछली बार सितंबर 2022 में सर्च ऑपरेशन करके ढूंढ के मारा था। फारूक अब्दुल्ला का अब्दुल्ला का बयान भी आया था, अभी मैंने आज किया भी था कि आतंकियों को मारिए नहीं, उनको बैठाइए और उनसे यह पूछिए कि तुम्हारा आका कौन है। सबको पता है लश्कर तैयबा का तो पाकिस्तान से, पाकिस्तान ही आका है। तो यहां पे एनकाउंटर चलाया गया और इनको मार दिया। अब उसके बाद हमला हुआ है दोस्तों, Srinagar के जो संडे मार्केट है वहां पे ग्रेनेड से हमला हुआ है। ग्रेनेड फेंका यहां तक यहां पे आतंकी ने, और इसमें 12 लोग जो है वो घायल हैं। अभी 10 या 12 हो गए, हो सकता है और भी आंकड़ा बढ़े। इंजर्ड जो घायल है उनको श्री महाराजा हरि सिंह हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। टूरिस्ट रिसेप्शन सेंटर है Srinagar में। एक मैसेज देने की बात है कि बहुत टूरिज्म टूरिज्म कर रहे हो, लेकिन हमें पूरा होने नहीं देंगे। तो भाई जैसे ही हमला हुआ हर जगह पैनिक फैला, हर जगह लोग घबराए, लोग इधर उधर भागे। भाई जाहिर सी बात है बॉम्ब ब्लास्ट है एक तरीके से। तो इसमें आठ औरतें, आठ आदमी और एक औरत जो है वो घायल है। हालांकि अभी बता दूं कि everyone is stable, paramilitary force से लेकर पुलिस, जैसे ही यह खबर लगी सब वहां ऑन द स्पॉट पहुंचे। उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया है कि जो पिछले कुछ दिन है इसमें यहां पे काफी अटैक्स और एनकाउंटर्स हमको जम्मू कश्मीर में देखने को मिले, कश्मीर में बेसिकली देखने को मिले। और जो संडे मार्केट की न्यूज है, दुकानों पर जो हमला हुआ है वो काफी ज्यादा डिस्टर्बिंग है। कोई भी इसका जस्टिफिकेशन नहीं हो सकता। आपने जिस तरीके से इनोसेंट सिविलियंस को मारा है उसका कोई भी जस्टिफिकेशन नहीं हो सकता। और हमको समझना पड़ेगा कि इस अटैक को सिक्योरिटी फोर्सेस देखें। उन्होंने सीधा सीधा सिक्योरिटी फोर्सेस को बोला है उमर अब्दुल्ला ने कि आप मारिए भैया, आपको जो करना हो करिए, इनको खत्म करिए। तो सिक्योरिटी फोर्सेस देखें, इस ये अटैक ना हो, ठीक है। तो अब आज मैंने एक लेक्चर किया कि क्या पाकिस्तान को भारत से ट्रेड रिलेशन दोबारा करने चाहिए। पाकिस्तान कह रहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी के लिए अपनी टीम भेजो। इनके फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं कि कुछ भी करके हम भारत से रिलेशन बनाएंगे, बिजनेस करेंगे। औरंगजेब जो इनके मंत्री हैं वो कह रहे हैं कि अगर आप ये सोच रहे हो कि हम अपने पड़ोसियों से बिजनेस नहीं करेंगे तो इलॉजिकल है। अब आप एक बात बताइए, ये हमले कौन करवा रहा है? पाकिस्तान करवा रहा है। तभी एक तरफ आप हमले करा रहे हो और दूसरी तरफ आप ये सोच रहे हो हम आपको पैसा देंगे, हम अपनी क्रिकेट टीम भेजेंगे। तो भाई टेररिज्म और ट्रेड साथ साथ नहीं चल सकते, आपको इस पे काम करना पड़ेगा। अब यहां पे सब बौखलाए हुए हैं क्योंकि कश्मीर में एक के बाद एक नए नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, कश्मीर में डेवलपमेंट हो रहा है, रिकॉर्ड टूरिस्ट आ रहे हैं हर साल कश्मीर में, रिकॉर्ड टूरिस्ट। ऐसी घटनाएं होती है, बहुत दुखद है, लेकिन ये एक आध घटनाएं हैं, बाकी आर्मी ने फुल कंट्रोल लिया हुआ है। तो यहां पे हमको ये समझना पड़ेगा कि Kashmir is on the way road of development. वहां पीओके की बात करें तो बिल्कुल उल्टा है। और पाकिस्तान में भी बलूचिस्तान के मस्तांग में ब्लास्ट हुआ परसों, उसमें नौ लोग मारे गए।
तो यही है कि ये ब्लास्ट और ये जो चीजें आपको दिख रही है सिर्फ पैनिक क्रिएट करने के लिए है, क्योंकि टॉप लश्कर टाइम कमांडर को मारा, हटाया, तो बदला लेने के लिए कि ऐसे कैसे कर दिया। सब फॉरेन टेररिस्ट है, यहां का कोई नहीं है, सब बाहर के हैं, है ना। तो अब वही है, बड़ा हमला है फिलहाल, और हमारी सेल का आज आखिरी दिन है, फायदा उठाए उसका। दिवाली 40 कूपन कोड यूज करें। Thank you so much.